जहिन बच्चों, वेलकम टू माई इंगलिश क्लास हम फर्स चैप्टर कर चुके हैं उसके बाद अगला टॉपिक है फोर डायरेक्शन्स मिन्स चार दिशाएं मिन्स अभी हम थोड़ा सा चार दिशाओं के बारे में पढ़ेंगे डायरेक्शन्स मिन्स दिशाएं वार्ड मेनिंग्स आपको लिखना है कोपी में डायरेक्शन्स डी, आ, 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 ए, सी, ती, आ, ao, अ, ए, ए, स blij दिशाएं आपको पिच्चर में दिखाई दे रहे हैं सर्कल है उपर इस्ट-नीचे वेस्ट साइट में North और इस तरफ South ठीक है अब इसके बारे में हम पढ़ते है When you stand facing the rising sun जब आप उगते हुए सूरज के सामने face करके खड़े होते हो Stand S-T-A-N-D Stand means खड़े होना सुबह के टाइम जब सूरज उग रहा होता है निकल रहा होता है तब आप सूरज के तरफ अगर आप face करके खड़े होते हो तो क्या होता है देखते हैं In your front It is the east Means आपके सामने face के सामने कौन सा direction होता है East E-A-S-T East Means पूर पूरव दिशा होती है ठीक है आगे है At your back और आपके पीछे It is the It is the west W-E-S-T West Means पस्चिम ठीक है आपके आगे पूरव होगा और आपके पीछे पस्चिम होगा उसके बाद To your left आपके left hand की तरफ It is the north आपका left hand की तरफ North होगा N-O-R-T-H North Means दक्षिन होगा North उत्तर होगा और राइट हैंड की तरफ South Means दक्षिन होगा Now you know all the four directions आप आपको सारे four directions के बारे में पता है बता दिया है मैंने Four directions कुन-कुन सी है East, West, North and South तो आज आपको East, West और North, South के बारे में बता दिया है तो हम आगे चलते हैं इसका हम first question कर लेते हैं ठीक है Question first हम इसके according कुछ questions भी है आज हम first question करेंगे आपको यहाँ एक पिक्चर दिया हुआ है Imagine you are standing facing the rising sun आपको imagine करना है कि आप उगते हुए सुरज के सामने खड़े हैं Write the directions in the given boxes To complete the picture given below आपको पिक्चर दिया हुआ है सुरज का पिक्चर है और उसके सामने उसके नीचे four boxes है उन boxes में आपको directions लिखने है direction के name लिखने है अब यहाँ पे right hand side में उपर सामने आपको sun है sun का पिक्चर बना है sun की तरफ आप मुझ करके खड़े है तो यहाँ पे sun के नीचे देखे फ्रॉंट फ्रॉंट लिखने है लेफ्ट में इधर लेफ्ट है फ्रॉंट के नीचे राइट है और फ्रॉंट के ठीक सामने back है तो इन सब में आपको direction के name लिखने है फ्रॉंट में क्या आएगा east लेफ्ट में north बेक में west राइट में south फ्रॉंट east e-a-s-t east left north n-o-r-t h-north back में west लिखा है आपने west west और right वाले box में south s-o-u-t-h south इस तरह से आपको ये complete करना है जहन बचो